लड़की हूँ, सच सब के सामने लाने के लिए मैं भी लड़ सकती हूँ प्रियंका गांदी जी, राजनीती के दिश्टिकोर्टे शायद अपना उठाया गया ये कदम आपको एकदम सही लगे मैं राजनीती तो नहीं जानती, पर समाज और नेतिकता का धर्म इसके लिए आपको कभी माफ नहीं करेगा जिन मा बेटी को आपने टिकेट दिया है, उन पे 420 नकली टीसी बनवाने का मुकदमा दर्च है उसी में उनकी जमानत भी अभी अभी खारिच हुई है जिस परिवार को आपने टिकेट दिया, उन पे दर्चनों से अधिक मुकदमे उन नाव में ही दर्च है जो मेरी मा को टिकेट मिला था तब तो आपकी पार्टी को सारा धर्मा धर्म याद आ गया था इसी मुकदमे में उन्होंने तीन बार समय बतला पहले दुपहर के 2 बजे, फिर शाम के 6 बजे, फिर रात के 8 बजे ये अड्मिटिट फैक्ट है कि उस समय मेरे पिता की लोकेशन 17 किलोमीटर दूर उनके उननाव कार्याले की पाई गई मेरे पिता नार्को टेस्ट के लिए तयार थे पर इन्होंने नार्को टेस्ट के लिए भी मना कर दिया मैं आज भी सब के सामने कहती हूँ कि अगर एक भी सबूत है कि मेरे पिता ने इनकी तरफ आँक उठा के भी देखा है तो मेरे पूरे परिवार को फासी की सजा सुना दी जाए आपके भाई पे भी तो ऐसे ही आरोप लगे थे एक परिवार को जो बर्बाद कर दे ऐसी राजनीती मेरा उन्नाव कभी नहीं स्वीकारेगा दस मार्च को आपको इसका परिणाम भी दिख जाएगा हमारा उन्नाव का आशिरवाद मेरे साथ था और हमेशा रहेगा धन्यवाद